हम ने भी कहा कि हाई को उसने कहा है कि कोई भी दंदात्मक करवाई नहीं होगी सफाई गुरुप परंग साय दिखनने वाला है इस इस हम लोग गेट पर बैठे हुए है नमश्कार मैं रिया और आप देख रहे हैं बिहार इन सौर्ट्स इन दिड़ो छपरा नगर निगम के सफाई कर्मचारी हरताल पर चल रहे हैं इसे बीश नगर निगम ने एक नया फर्मान जारी करते हुए वेकल्पिक सफाई का प्रस्ताव उनके समक्ष जारी कर दिया है ज जो वेकल्पिक सफाई का प्रस्ताव जारी किया गया है उसको तुरंथ हटाया जाए और तब तक धर्णा जारी रखेंगे जब तक उनकी मांगे को पूरा रही किया जाता है आपको बता देखिए नगर निगम के सफाई कर्मियों ने देर रात नगर निगम के मूख खिद नगर की उपायों द्वारा सफाई कराई जाएगी सूशना मिलते ही दरजनों सफाई कर्मी नगर निगम के मुख्यद्वार पर इखटे होकर अपनी एक जूटता का परिश्वय देते हुए नगर निगम के वहनों को रोक दिया जिसे नगर की सफाई विवस्ता को ठब कर सफाई कर्मियों ने कहा है कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती है तब तक हम धरना देते रहेंगे आप सुनिए कि नगर निगम के सफाई कर्मियों का इस विशे में क्या कुछ कहना है कि हाई कोट ने कहा है कि हमारी मांग कुछ जायज है कुछ मांग जायज है हमारी और कम चाहिए निटाओं से बात करें और जायज तारिक हाई कोट ने दिया ता यह बात हमने उस्ते कहा हमने यह भी कहा है कि हाई कोई भी दंदात्म करवाई नहीं होगी लेकिन वो सुनने क तो आपने सफाई कर्मियों को सुना जुन ने बताया कि जब तक यह सफाई का जो व्यवस्ता फर्मान सुनाया गया है तक यह जो धर्ना है वो जारी रहेगा क्योंकि उनके खिला बता दिया गया है वो धर्ना दे रहे थे अपनी मांगों को लेकर पिछले कहीं दिनों से यह धर्ना प्रदर्शन जारी है वो रात के अंधिरे में भी प्रदर्शन करने को मश्पूर है इसे बीच जो है नगर क्या कुछ कहते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताईए चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइक करें साथिप बिहार की तमाम चोटी बरी खबर सबसे पहले अपने पास पाने के लिए नीचे दिये गए नमबर पर जरूर मैसेज करें वीडियो देखने के झाल